केरल के वायनाड में भीषण बारिश के बीच लैंडस्लाइड हुई है। इसमें सौ से ज्यादा लोग फंस गए हैं। लोगों को बचाने के लिए बड़े पैमाने पर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। अधिकारियों ने बताया कि हादसे में दो बच्चों के साथ पांच लोगों की मौत हो गई है। जानकारी के मुताबिक लैंडस्लाइड मंगलवार की सुबह तड़के करीब दो बजे हुई। इसके बाद सुबह करीब चार बज के दस मिनट पर फिर एक बार लैंडस्लाइड हुई। लैंडस्लाइड के चलते करीब सौ से ज्यादा लोग मलबे में फंस गए हैं, ऐसा बताया जा रहा है, जिन्हें बाहर निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। लैंडस्लाइड से घायल होने वाले सोलह लोगों को वायनाड के Meppadi के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन भी इस मामले पर नजर बनाए हुए हैं। उन्होंने कहा है कि वायनाड में भूस्खलन के बाद सभी संभावित बचाव कार्यों का समन्वय किया जाएगा। घटना के बारे में पता चलते ही सरकारी तंत्र बचाव अभियान में जुट गया है। रेस्क्यू ऑपरेशन में राज्य की सभी सरकारी एजेंसियां लगी हुई हैं। आज राज्य के मंत्री घटनास्थल का दौरा कर सकते हैं। इधर सी एम ओ के मुताबिक भारी बारिश के बाद वायनाड में भूस्खलन हुआ है। यहां राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने एक कंट्रोल रूम स्थापित कर दिया है। आपातकालीन सहायता के लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किए गए हैं। वहीं वायुसेना के दो हेलीकॉप्टर्स तमिलनाडु के सुलूर से रवाना हुए हैं। लैंडस्लाइड के बाद सी एम ओ की तरफ से बयान जारी करके कहा गया है कि भूस्खलन को देखते हुए थामर सेरी दर्रे से होकर जरूरी वाहनों के अलावा दूसरे वाहनों के जाने पर प्रतिबंध फिलहाल के लिए लगा दिया गया है। अब दर्रे से होकर जाने वाले रास्ते को प्रशस्त करने के लिए सभी को तत्पर रहने को कहा गया है, ताकि दर्रे में ट्रैफिक जाम ना हो सके और बचाव सामग्री मुंदकई तक पहुंचाई जा सके।